Hello students, studyhackswithmahak channel में आप सभी का स्वागत है। तो ये है हमारा k-map का पार्ट नंबर 3, जिसमें हम एग्जाम्पल्स करेंगे कुछ k-map के पोस एंड सोप फॉर्म के लिए। देखते हैं इसका सेकंड एग्जाम्पल। सेकंड एग्जाम्पल में क्या है, सिग्मा ऑफ एन 0 3 6 7 8 10 11 12 और 13। 13 तक है, मतलब हमें कितने variables का बनाना है, ये 4 variables पे, 4 variables पे सोप फॉर्म में बनाना है। सोप फॉर्म में क्यों बनाना है, क्योंकि टर्म्स के आगे जो टर्म गिवन है, जो सिंबल गिवन है वो कौन सा है, सिग्मा ऑफ एन है। Variables कौन से चूज करें इसमें हमने, W X Y Z, 4 variables choose करे हैं और इसी के अकॉर्डिंग हम काउंटिंग राइट करेंगे डब्ल्यू एक्स वाई जेड से। अब 0 0 0 1 1 1 1 0, सेम ऐसे वाई जेड के लिए भी 0 0 0 1 1 1 और 1 0। 0 और 0 जो है और 0 0 किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, 0 को। फिर 0 1 और 1 0 कितना होता है, 4, 1 1 0 0 12 होता है, 1 0 0 0 कितना होता है, 8 होता है। इसी के अकॉर्डिंग हम काउंटिंग राइट कर लेंगे। काउंटिंग, काउंटिंग राइट कर ली हमने स्ट्रक्चर में 0 4 12 8 1 5 13 9 3 7 15 11 2 6 14 और 10 राइट कर ली काउंटिंग। अब देखो जो expression गिवन है ना, उसके अंदर कौन सी कौन सी टर्म्स हैं, 0 है, 3 है, 6 है, 7 8 10 11 12 और 13 है। फर्स्ट टर्म जो है वो क्या है, 0 है। अब हम जो k-map कर रहे हैं वो k-map कर रहे हैं सोप फॉर्म में। सोप फॉर्म में क्या होता है, अगर वेरिएबल एग्जिस्ट करता है तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग हम 1 लगाते हैं और अगर वेरिएबल एग्जिस्ट नहीं करता है तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग में हम 0 लगाते हैं, यही करते हैं। तो फर्स्टली हम देखते हैं जो फर्स्ट बिट हमें गिवन है, जो फर्स्ट इक्वेशन गिवन है वो कौन सी है, 0 है। अब स्ट्रक्चर में देखो पूरे में 0 कहाँ पर है, 0 0 0 0 0 है यहाँ पर। 0 के आगे आप 1 लगा दो, जो 0 के नाम से स्क्वायर है हमारे पास उसके अंदर आप डाल दो 1, 1 डाल दिया हमने। फिर नेक्स्ट 3, 3 देखो कहाँ पर है पूरे स्ट्रक्चर में, यहाँ पर है 3, 3 के ऊपर 1 लगा दो। फिर नेक्स्ट 6 है, 6 देखो कहाँ पर मिलेगा हमें, 6 यहाँ पर है तो यहाँ पर हमने 1 लगा दिया। 7 ढूंढो कहाँ पे है, इधर 7 है, 7 के ऊपर 1 लगा दिया। फिर 8 है, 8 इस कॉर्नर पे है, यहाँ पर 1 लगाया। फिर 10, 10 को ढूंढा हमने पूरे स्ट्रक्चर में, यहाँ पर है, 10 पे लगाया 1, फिर 11 पे लगाया, 12 पे लगाया और 13 पे लगाया। अब जहां जहां पर हमने 1 की काउंटिंग लिखनी थी, काउंटिंग लगा दी हमने 1 की, जो जो इक्वेशन में गिवन थे उसके कॉरेस्पॉन्डिंग हमने 1 लगा दिया। अब 1 लगाने के बाद आपने क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप क्या आता है, ग्रुपिंग करना, पेयर बनाना। पेयर कैसे बन सकता है, अगर यहाँ पर 1 होता, 2 के प्लेस पे भी 1 होता तो हम 4 का ग्रुप कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर 3 1 है। तो फर्स्ट ग्रुपिंग जो आपने बनाई है वो कौन सी है, 3 और 7 की। 3 और 7 की ग्रुपिंग बन रही है। नेक्स्ट ग्रुपिंग जो बन रही है वो 7 और 6 की बन रही है। फिर 11 और 10 की ग्रुपिंग बन रही है इधर, 12 और 13 की ग्रुपिंग हो रही है।
और फिर यहाँ पर 12 और 8 की ग्रुपिंग भी हो रही है। यहाँ पे से आप क्या कर सकते हो, इसके कॉरेस्पॉन्डिंग या तो इस बिट को 1 छोड़ दो, 1 छोड़ सकते हैं क्योंकि यहाँ पर अगर 1 होता या इधर 1 होता तो ग्रुपिंग हो सकती थी। इसके साथ हम ग्रुपिंग कर सकते हैं, इसकी ग्रुपिंग इसके साथ कर सकते हैं क्योंकि सिलेंड्रिकल फॉर्म में होता है ये, लेकिन नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि जब हमने K-map के रूल्स पढ़े थे उसके अंदर एक रूल ये भी था कि हम चाहे कितनी मर्जी क्यों ना ग्रुपिंग करते हैं, लेकिन एक ग्रुप में एक वन तो ऐसा होना ही चाहिए जो सिर्फ अपने ग्रुप से रिलेटेड है, वो किसी और ग्रुप को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता। यहाँ पर जो वन है, जो ग्रुपिंग थी, ये वाला वन तो 12 और 8 में भी है और 12 और 13 में भी है। जो 12 पर 1 आ रहा है वो दो ग्रुप में आ रहा है। अब ना तो हम 13 की किसी और के साथ ग्रुपिंग कर सकते हैं, ना ही 8 की, क्योंकि ये ग्रुपिंग क्या हो जाएगी, रूल्स के अगेंस्ट हो जाएगी। तो इस वाले को हम सिंगल छोड़ देंगे। 0 वाले नंबर पे ग्रुपिंग सिंगल है, वहां कोई ग्रुपिंग नहीं है, सिंगल वन है। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे, सिंप्लीफाई करके एक सिंगल टर्म में हमें लिखना है। कैसे लिखेंगे अब इसको सिंगल टर्म में? फर्स्टली हम क्या लिखते हैं, एफ लिखते हैं, उसके इक्वल्स टू में एक expression लिखते हैं। ग्रुपिंग चेक करो, पहले हम 10 और 11 की ग्रुपिंग देखते हैं। 10 और 11 में क्या है, इसके कॉरेस्पॉन्डिंग अगर अपर साइड देखें ऊपर की तरफ तो 1 0 आ रहा है, और लेफ्ट साइड में देखें तो 1 0 और 1 1 आ रहा है। यहाँ पर तो एक सिंगल टर्म है 1 0, इसकी कोई टेंशन नहीं, 1 ही लिख सकते हैं हम। 1 0 किसको रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर, W और X के बार को रिप्रेजेंट कर रहा है। यहाँ पर ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, W और X के बार को। फिर इसके कॉरेस्पॉन्डिंग में लेफ्ट साइड देखो, लेफ्ट साइड है 1 1 और 1 0, इनमें कॉमन टर्म कौन सी है, 1 कॉमन टर्म है, और ये 1 किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, Y को। तो फर्स्ट टर्म जो हमारी बन के निकलेगी वो कौन सी टर्म है, W, X का बार और Y। इस वाले ग्रुप से टर्म जो बनी है 11 और 10 के ग्रुप से जो टर्म बनी है वो है W, X का बार और Y। फिर नेक्स्ट ग्रुपिंग चेक करते हैं, 7 और 6 वाली ग्रुपिंग देखो, इसके अंदर भी जो कॉमन टर्म आएगी वो 1 आएगी, और अपर साइड में कौन सी टर्म आ रही है, 0 और 1 आ रही है। ये जो 0 1 वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, W के बार और X को रिप्रेजेंट कर रहा है। W का बार और X, W का बार है, X है, और यहां से तो Y था ही। तो जो 7 और 6 वाली ग्रुपिंग है उससे कौन सी टर्म मिली, W का बार और X और Y, ये टर्म मिली। नेक्स्ट ग्रुपिंग चेक करो किसकी थी, 3 और 7 की भी ग्रुपिंग थी, यहां से तो सिंगल टर्म आ रही है 1 1। अपर साइड चेक करो कौन सी कॉमन टर्म है, कॉमन टर्म है यहाँ पर W का बार, क्योंकि 0 और 0 कॉमन है और वो रिप्रेजेंट कर रहा है W के बार को। यहां से तो आ गया W का बार, और इधर से जो टर्म आ रही है वो कौन सी आ रही है, वाई जेड। डब्ल्यू का बार है, वाई है और जेड है। जो ये वाले टर्म हमारे पास आई थी डब्ल्यू एक्स का बार वाई, ये 11 और 10 की ग्रुपिंग से आई थी। फिर डब्ल्यू का बार एक्स और वाई किसकी ग्रुपिंग से आया था, 7 और 6 वाले टर्म की ग्रुपिंग से आया था। डब्ल्यू का बार वाई और जेड ये 3 और 7 की ग्रुपिंग से आया। अगर आप साथ साथ लिख लोगे कि हमने किस ग्रुप को चेक कर लिया और किसके एक्सप्रेशन को राइट कर लिया, तो बीच में कोई भी ग्रुप अगर मिसिंग होगा तो वो इजिली फाइंड आउट कर सकते हो कि ये ग्रुप मिसिंग है। फिर 1 2 3, 3 ग्रुपिंग हमने चेक कर ली, फोर्थ ग्रुप पे जाते हैं। फोर्थ ग्रुप चेक करते हैं हम 12 और 13 का। इसकी कोरस्पॉन्डिंग लेफ्ट साइड में 2 है और अपर में सिर्फ 1 है, तो 1 वाला तो फिक्स रहेगा, डब्ल्यू और एक्स तो सेम रहेगा। अब लेफ्ट साइड में चेक करो कौन सी टर्म कॉमन है, यहाँ पर 0 0 कॉमन है। ये 0 किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, 0 रिप्रेजेंट कर रहा है वाई को, इधर से ये वाई को रिप्रेजेंट कर रहा है और उधर से वो डब्ल्यू और एक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। डब्ल्यू है, एक्स है और वाई का बार है, डब्ल्यू है, एक्स है और वाई का बार है। ये कौन सी टर्म से आया है, 12 और 13 की ग्रुपिंग से आया है। फिर चेक करते हैं नेक्स्ट ग्रुपिंग 12 और 8 का, ये भी तो एक ग्रुप है ना। इसके लेफ्ट साइड में देखा सेम टर्म है 0 और 0, किसको रिप्रेजेंट कर रहा है ये, वाई के बार को और जेड के बार को, वाई का बार और जेड का बार। लेकिन इसके अप साइड में देखो कौन सी टर्म ऐसी है जो कॉमन आ रही है, कॉमन टर्म आ रही है 1। 1 किसको रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर, डब्ल्यू को, 1 डब्ल्यू को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो कौन सी टर्म निकलेगी यहाँ से, डब्ल्यू, वाई का बार और जेड का बार। यहाँ से टर्म निकली है वाई का बार और जेड का बार। यहाँ पर जो टर्म आएगी वो डब्ल्यू आएगी, डब्ल्यू, वाई का बार और जेड का बार। ये किसकी ग्रुपिंग से आया है, 12 और 18, 8 की ग्रुपिंग से आया, 12 और 8 की ग्रुपिंग से। अब जो टर्म बची है वो एक सिंगल टर्म बची है, उसको आप लिखो ना लिखो, अगर लिख दोगे तो और सिंप्लीफाई हो जाएगा, नहीं लिखोगे तो कोई ज्यादा इसके अंदर चेंज नहीं आएगा, क्योंकि एक सिंगल टर्म है, इसकी हमने ग्रुपिंग नहीं की है। 0 0 और 0 0 कौन सी टर्म निकल के आएगी यहाँ से, अगर आप लिखोगे तो यहाँ पर टर्म निकलेगी डब्ल्यू का बार, एक्स का बार, वाई का बार और जेड का बार। जब सारी टर्म्स 3 वाले सिंगल टर्म्स में आ रही है, 3 variables में आ रही है, तो एक टर्म को आप 4 वेरिएबल में कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हो, इसलिए इस आंसर में से हमने इस टर्म को नेग्लेक्ट कर दिया। फिर आते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल पे, जिसमें हमें सिर्फ 2 variables गिवन है। गिवन है यहाँ पर z is equals to a का बार b का बार प्लस a b का बार। अब यहाँ पर हमें काउंटिंग टर्म्स की जगह उसने variables ही दे दिए कि आपको a और b लेना है। यहाँ पर हमने b बाय ए लिया है, अगर आप चाहो तो a बाय बी से भी इसको सॉल्व कर सकते हो, वो भी इजीली सॉल्व हो जाएगा। B के लिए 0 और 1 लिया, a के लिए 0 और 1 लिया। ये टर्म हमें चेक करनी है कहाँ पर आएगी। ये डायरेक्टली हम जब ऐसी टर्म्स गिवन हो आपको a और b नॉर्मली गिवन है, चेक करो ये किसकी फॉर्म में आ रहा है। ये फॉर्म आपको किसकी दिख रही है, यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, फिर जाके प्लस हो रहा है, तो डायरेक्टली हमें पता चल गया ये सोप फॉर्म है।
सोप फॉर्म है ना ये, क्योंकि पहले मल्टीप्लाई हो रहा है फिर ऐड हो रहा है, ऐड का सिंबल बीच में आ रहा है तो इसलिए सोप फॉर्म है। सोप फॉर्म में हम क्या करते हैं, वन से रिप्रेजेंट करते हैं जो प्रेजेंट होता है, और जो नहीं प्रेजेंट होता उसको जीरो से। ए का बार बी का बार प्लस ए बी का बार, कैसे रिप्रेजेंट हो रहा है ये? ए नहीं है जीरो, ये भी जीरो प्लस ये वन है और ये जीरो है, मतलब जीरो जीरो और वन जीरो, जीरो जीरो होता है जीरो और वन जीरो होता है टू। जहां पर काउंटिंग में टू लिखा हुआ है और जीरो लिखा हुआ है वहां पर आपको वन रिप्रेजेंट करना है। ये जीरो था वन लिख दिया, यहाँ टू था वन लिख दिया, इनकी ग्रुपिंग बना दी। यहाँ पर हमें सिर्फ k-map बनाना था, सिंप्लीफाई नहीं करना था, क्योंकि k-map में सिंप्लीफिकेशन करके जो हम टर्म बनाते हैं वो तो उसने पहले ही गिवन दे दी क्वेश्चन में। यहाँ पर सिर्फ k-map बनाना था, वो हमने बना दिया। और कैसे इसको रिड्यूस करा, कैसे इसके अंदर से हमने लॉजिक फाइंड करा, वो देखते हैं एक बार दोबारा कि ए का बार और बी का बार दिया हुआ था प्लस ए बी का बार दिया हुआ था। ए का बार सबसे पहले हमने ये चेक किया कि ये, ये पता लगे हमें कि ये सोप फॉर्म है या पोस्ट फॉर्म है। चेक करा हमें कौन सी फॉर्म मिली, सोप फॉर्म मिली। क्यों? क्योंकि पहले टर्म्स मल्टीप्लाई हैं फिर जाकर ऐड है। सोप फॉर्म पता लग गई तो इससे हमें पता लग गया कि अगर कोई वेरिएबल एग्जिस्ट कर रहा है तो हमें उसकी जगह वन यूज करना है। इतना समझ में आ गया। फिर उसको कैसे रिड्यूस किया, ए का बार है मतलब वो जीरो है, बी का बार है मतलब वो जीरो है, प्लस ए है मतलब वन है और बी का बार मतलब जीरो है। टू variables में जीरो जीरो का मतलब क्या होता है जीरो, और वन जीरो का मतलब क्या होता है टू। अब काउंटिंग में हमें वन टू थ्री फोर ये तो पता है ना कि स्क्वायर बॉक्स में किसका नेम क्या देना है, क्योंकि जीरो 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 होता है और वन जीरो टू होता है, पता है इतना हमें। तो जहां पर जीरो था और टू था वहां पर हमने वन लिख दिया और उसकी ग्रुपिंग दिखा दी, हमने k-map बना दिया। अब एक एग्जाम्पल और देखते हैं इस टर्म का। नेक्स्ट टर्म में क्या दिया हुआ है, next example z is equals to A का बार बी सी का बार प्लस ए बी सी का बार A B C plus A B C का बार। सबसे पहले चेक करो फर्स्ट काम जो हमारा होता है वो क्या होता है, चेक करना कि expression सोप फॉर्म में लिखा हुआ है या पोस्ट फॉर्म में। expression कौन सी फॉर्म में लिखा हुआ है यहाँ पर, सोप फॉर्म में। कैसे पता चला कि सोप फॉर्म में लिखा हुआ है, क्योंकि पहले इक्वेशंस को मल्टीप्लाई किया हुआ है variables को, फिर प्लस है, फिर मल्टीप्लाई है, फिर प्लस है, तो ये सोप फॉर्म में होता है। variables कौन से लिए हुए हैं यहाँ पर, ये जो हमने k-map बनाना है वो थ्री variables का बनाना है। अब तक हमने जो k-map पढ़ा वो या तो टू variables का था डायरेक्टली या थ्री वेरिएबल या फोर variables का था, थ्री variables का नहीं पढ़ा, तो ये एग्जाम्पल है थ्री variables का। यहाँ पर आप ए बाय बी सी भी ले सकते हो या फिर बी सी बाय ए ले सकते हो, और क्या हो सकता है ए बी सी हो सकता है, सी बाय ए बी हो सकता है, या फिर यहाँ पर ए सी बाय बी हो सकता है या बी बाय ए सी हो सकता है। इसको रिप्रेजेंट करने के इतने सारे मेथड हो सकते हैं 3 variables में। 3 variables में आपको पता नहीं है कि आपको कौन सा पेयर लेना है, किसके डिवाइड में कौन सा पेयर लेना है। तो यहाँ पर ये 6 मेथड है जिससे आप 3 वेरिएबल को रिप्रेजेंट कर सकते हो इस एग्जाम्पल के लिए। अगर ए बी सी की जगह वाई जेड होता, जेड वाई होता, कुछ भी एग्जाम्पल होता तो वो इससे आप रिप्लेस कर सकते हो। तो अभी हमने जो एग्जाम्पल लिया है वो लिया है बी सी बाय ए के लिए। ऊपर 2 variables लिखे हैं तो 2 बार काउंटिंग होएगी, 0 1 0 0 0 1 1 1 और 1 0। नीचे एक सिंगल ए है तो 0 1। फिर चेक करो ए से स्टार्ट होगा, चाहे आप ऊपर लिखो ए को या बी को, कहीं पे भी लिखो, लेकिन जो सीरीज में काउंटिंग होती है ना A B C D E, same वहीं से स्टार्ट होगा वो। ए है तो ए से स्टार्ट होगा, A B C, 0 0 0 means 0, फिर 0 0 1 1, 0 1 1 3, 0 1 0 मीन्स 2। ऐसे यहाँ पर 1 डबल 0 4, 1 0 1 5, 1 1 1 7, 1 1 और 0 6। काउंटिंग लिख ली। काउंटिंग लिखने के बाद हमें क्या करना है, जो इक्वेशंस गिवन है उसको रिप्रेजेंट करना है। कैसे करेंगे, फर्स्ट हम देखो क्या दे रखी है हमें गिवन, ए का बार, बी और सी का बार। सॉफ्ट फॉर्म में अगर कोई बार होता है तो उसके लिए 0 लगाते हैं, 0 अगर एग्जिस्ट करता है तो 1 लगाते हैं। फिर सी 0, 0 1 0 किसको रिप्रेजेंट करता है, 0 1 0 2 को, 2 के प्लेस पे 1 लगा दिया। Next term A B C का बार 1 1 और 0, 1 1 0 6 को रिप्रेजेंट करता है, 6 के प्लेस पे 1 लगा दिया। नेक्स्ट टर्म है ए बी सी, ए बी सी में तीनों 1 है, तीनों 1 कब होते हैं 7 पे, तो 7 पे लगा दिया। फिर है ए बी का बार सी, मतलब 1 0 1, 1 0 1 किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, 5 को। 1 0 1 5 को रिप्रेजेंट करता है तो उसके प्लेस पे क्या लगा दिया, 1 लगा दिया। अब ग्रुपिंग करते हैं, 2 और 6 की ग्रुपिंग हो सकती है, एडजेसेंट है दोनों, 7 और 5 की हो सकती है क्योंकि ये दोनों भी एडजेसेंट है, नेबर है। लेकिन एक ग्रुपिंग और हो सकती है यहाँ पर विच इज 7 एंड 6, 7 और 6 की ग्रुपिंग भी हो सकती है। तो ये था हमारा K-map 2 variables, 3 variable और 4 variables के लिए सोप एंड पोस्ट फॉर्म में। अगर इस वीडियो को समझने में आपको कोई भी परेशानी आती है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching my video.